राजधानी भोपाल के भदबदा बस्ती से हटाए गए लोगों ने मंगलवार को कलेक्टरेट का घेराव कर लिया कई महिलाएं तो बच्चों के साथ कलेक्टरेट के मुख्य गेट पर ही बैट गए उनका कहना है कि फरवरी में उन्हें जिला प्रशासन ने एंटीजी के आदेश के बाद सक्ती से हटा दिया था लेकिन आवास के बदले आवास नहीं दिया जिससे वो बेघर हो गए हैं NGT के आदेश के बाद जिला प्रशासर ने बड़ी जील के किनारे भदबदा बस्ती के अतिक्रमण को हटा दिया है रहवासियों को अतिक्रमण हटाने के लिए तीन दिन का समय दिया गया था सुमवार को वह अवधी समाप्त हो गई अब घर के बदले घर देने की मांग को लेकर विस्थापित परिवारों ने मंगलवार को कलेक्टरेट का घेराव किया उनके साथ कॉंग्रिस के पूर्व मंत्री पी सी शर्मा और नगर निकम की नेता प्रतिपक्ष शबिसन जकी भी मौजूद रही जानकारी लगते ही अधिकारी मौके पर पहुंचे और प्रदर्शन कारियों को समझाईश थी कलेक्टर स्वेम मौके पर पहुंचे और लोगों को मकान के बदले मकान देने का अश्वासन दिया पुरु मंत्री पीसी शर्मा ने कहा कि मद्यप्रदेश में पहली बार ऐसा हुआ है जब बिना किसी व्यवस्ता के गरीबों को हटा दिया गया सब पट्टे पहले के हैं लोग सो साल से यहां रहते थे वहां मंदिर और मस्जिद हैं पहले प्रशासन इनके रहने की व्यवस्ता करें उसके बाद कोई बात की जाएगी यह बदर्दा में तीन चार मेहने पहले पुलिस फोर्श के साथ एज़ियम खान थे यह कहके जुगियां रही थी इनको बहुत जबी प्लाट दे रहा हैं उसके बाद आगए लोग सोगा के लेक्शन यह प्लाट दिये नहीं अब नगर निगम ने प्रसाशन से महां से मलब हटा रहे हैं और मिट्टी डालने हैं हम लोग का और इन लोग का सब का यह खेना है कि यह पहले इनका व्यवस्था पनों इनको प्लाट दिये जाएं यह बेघर हैं आज की तारिक में उसके बाद ही हुआ कोई काम हो दूसा सुप्रीम कोर्ट में याचिका लगी हुई है सुप्रीम कोर्ट में वहां जब रिसाइड हो जाए तब उस चीज को वो करें इस बात का हमने पहले भी इनको दिया है सुप्रीम कोर्ट में है सब मामला और दूसरा यह इनका व्यवस्थाबन तुरंद किया जाए इनके बच्चे फेल हो गए परिक्षाओं बैठे जिस से से कोलार रोड के जुप्रीवालों को पचास एक को विसंखेडी में जगह दी गई वैसे इनको दी जाए यह कहेंगे कि मकान देते हैं तो बिस जार भी नहीं को जाएंगी इनकी बात सुरें इनके साथ नयाए किया जाए पुरंद इनको जगह दी जाए तभी बदवदा मे कोई काम नगर निगं की नेता प्रतिपक्ष शबिस्ता जकी ने कहा कि कलेक्टर को ग्यापन सोपा है जब NGT का ओरडर हुआ तो गलत रिपोर्ट पेश करते हुए बताया गया कि 227 जुग्गी वाले रहते हैं हमने उनका विस्थापन कर दिया लेकिन रिपोर्ट गलत थी वहाँ 427 लोगों का घर तोड़ दिया गया रोजगार और बच्चों की सिक्षा का अधिकार छीन लिया जिला प्रशासन और नगर निगं ने गलत जानकारी पेश की और कोट को गुम्रा करके गलत रिपोर्ट पस्तुत की गई देखिए हम लोग यहाँ पर ग्यापन सोपने आएं कलेक्टर साब को क्योंकि जब NGT का ओर्डर हुआ था तो उसमें इन लोगों ने गलत रिपोर्ट सम्मिट की और यह कहा कि 227 वहाँ पर जुगी वाले रहते हैं और हम उन्होंने हमने उनका विस्थापन कर दिया जबक क्लास के सारे बच्चे फेल हो गए सप्लिमेंटरी आई कई बच्चों की वो अलग हम उनके अधिकारों के लिए मांग करेंगे बाकी वहाँ पर इन्होंने गलत गलत जान का रही हैं जिला प्रशासन नगर निगम प्रशासन ने प्रस्तुत की और कोट को गुमरा करके NGT स भी शायदा सुल्तान के नाम से रजिस्टर्ड है बाकाइदा और ये लोग उनको फोर्सफुली हटा दिया है पुलिस बलके माध्यम से और अभी भी वहाँ पर किसी भी धार्मिक स्थल को ये कुछ इनके करने की प्लानिंग है जो हम बिल्कुल इनको कामियाब नहीं होने देंगे और हम यहां यह मांग करने आएं कि जब आपने तीन औप्शन रखे थे या तो पैसा ले लो या आप हाउस फॉर आप्शन देने की सामर्थ नहीं रखते और ना इनके पास में आज की डेट में हाउस फॉर आप्शन की मल्टियां तैयार हैं कि इन लोगों को लिस्ट सम्मिट कर दी लेकिन आज दिनांग तक इन लोगों को घर या प्लाट आबंटित नहीं किये गए अब वो लोग वहाँ पर पेंड के नीचे अपना जीवन यापन कर रहे हैं क्योंकि आपने जो उनको साहिता राशी दी थी उस साहिता राशी के अंदर चार महीने पा कर देंगे जो आप 2,001 का उनको लोन सेंक्शन करके देंगे तो यह अत्याचार है अन्या है हम यह चाहते हैं कि उनको विस्थापित करके उनको जगए दे सरकार जब जैसे सरकार ने हटाया है ताकि वह अपना रोजगार चला सके और जो वरतमान में उनके बच्चे स्कू कि आप देख रहे हैं डखल न्यूज